आनन धाम की और धर्मर पसंग में महापुरुष स्वामी शिवानजी महराज अध्याई 86 पृष्ट शंख्या 264 बेलूडमट शुकरवार 4 मार्च 1932 एक भक्त शट चक्र के संबंद में जानना चाहते हैं महापुरुष्ची ने सेवक से कहा उसे लिखतो वह सब जानने की आवशक्ता नहीं केवल रो खूब रो सरल बालक के समान व्याकुल होकर रो और प्रात्ना करो ठाकूर मुझे भक्ती विश्वास दो मा रक्षा करो अपने इस माया पास से मुझे मुक्त करो मैं बच्चा इतना ही जानता हूँ मा मा कहते हो एक हूब रो बच्चा रो सरल विश्वास लेकर उनके शरनागत होकर पड़े रो और रो पुछ द्या करेंगे ही मैं भी बहुत प्रात्ना करता हूँ बहुत आगे बढ़ जाओ धरमराज्य में बहुत अग्रसर हो जाओ बात में सेवक की और देकर कहा तुम क्या कह रहे थे उसका कुछ गड़बड है मैं वह सब कुछ नहीं जानता अतीत जीवन में किसने क्या किया क्या नहीं किया मैं वह सब जाना नहीं चाहता जो हो गया सो हो गया इस समय तो वह यहां आ गया है ठाकुर के शड़नागत हुआ है उसके सभी पाप कट जाएंगे वह बच जाएगा ठाकुर हैं कपाल मोचन यूगवतार के शणनागत हुआ है यह क्या कोई कम बात है बहुत पुन्य यदि ना होता तो क्या ऐसा संभव होता बे अवश्य उद्धार करेंगे ओम श्री राम कुष्णार पनमस्तू